साउदी अरब ने अपनी राजदानी रियाद में दमुकाब इमारत का निर्मानकारिया शुरू करवाया है और ये जो इमारत है वो जब भी बनकर तयार होगी तब दुनिया की सबसे बड़ी इमारत कहलाईगी दबाईए आज के इस खास रिपोर्ट में आपको इस इमारत के बारे में कुछ ज़रूरी जानकारिया बताते हैं दुनिया में साथ अजूबे है लेकिन इनसे अलग प्रह्मान में ऐसी ऐसी जगा और देखने लाया किमारत है कि उन्हें आटवे अजूबे का नाम दे तो गलत नहीं होगा अब इस कड़ी में साउधी अरब अपना नाम उचा करने की कोशिश में है तरसल साउधी अरब की राज़धानी रियाद में दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग मुकाब पर काम शुरू हो चुका है आस्मान को चूने वाली और सोने की तरह चमकती ये बिल्डिंग दुनिया में सबसे बड़ी बिल्डिंग का रेकॉर्ड अपने नाम करने जा रही है क्यूग नुमा बिल्डिंग मुकाब की उचाई 1300 फीट होगी जो सतह पर 1200 फीट में फैली होगी तर डेवलपर न्यू मुरबबा डेवलपमेंट कंपनी और साओधी अरब के सेंट्रल पब्लिक इन्वेस्टमेंट पंड इस बिल्डिंग पर पैसा लगा रहे है मुकाब का साइट पर जमीनी कारिय अब 86 प्रतिशत तक पूरा हो जुका है मुकाब को कुछ इस तरीके से डिजाइन किया जा रहा है जिससे कि ये कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में एक नया मुकाम हासिल कर सके इसमें कटिंग एज टेकनोलोजी का इस्तिमाल कर रक्सूरियस और मॉडरन रूम बनाये जा रहे है वहीं बिल्डिंग का बाहरी हिस्सा एडवांस वर्चूल रियालिटी टेकनोलोजी पर बनाया जा रहा है जो कि 3D से भी ज्यादा रियालिटी का अनुभव कराएगा इतना ही नहीं इस बिल्डिंग का इंटिरियर AI की मदद से होलोग्राफिक बनाया जाएगा जिससे यहां रहने वाले और इस देखने के रिए आने वाले लोगों को कभी ना देखने वाला एक्सपिरियंस मिलेगा मुकाब का एक ऐसा सेंटर बनने जा रहा है जहां आने के बाद किसी को कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें कल्चरल वेन्यू, टाइनिंग रेस्टोरंट, रिटेल स्पेस, एक युनिवरसिटी, थियेटर और आइकॉनिक म्यूजियम भी होगा वहीं इसका फ्लोर स्पेस दो मिलियन स्क्वेर फीट का होगा पतादे मुकाब में एक लाग चार हजार फ्लैट्स और नौ हजार फोटल डूम्स भी होंगे इसकी खास बात ये होगी कि इसके एक कोने से दूसरे कोने तक पैदल जाने में सर्फ पंदरा मिनिट का वक्त लगेगा मुकाब 2030 तक बन कर तयार हो जाएगा इससे 3,34,000 लोगों को नौकरी भी बिलेगी